तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास MS WORD का डॉक्यूमेंट है, मतलब एक project report है जहाँ पे फ्रंट पेज है और काफ़ी सारे और पेजेस यहाँ पे प्रेजेंट हैं। अब हम चाहते हैं जो फ्रंट पेज में हमारा page number ना आए और अगले जो तीन पेजेस है जो कि इंट्रोडक्शन के हैं इसमें हमारा रोमन page number आए और बाकी के जो रिमेनिंग पेजेस है इसमें हमारे न्यूमेरिक page number आए। तो दोस्तों आज की video में यही सीखेंगे कि आप MS WORD में किसी पर्टिकुलर पेज से पर्टिकुलर specific page number कैसे डाल सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो दोस्तों अगर आप पूरी video देखेंगे आज की तो आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगी page number की, MS WORD की, और अगर आप कोई भी project report बना रहे हैं, कोई भी फाइल बना रहे हैं या कोई टाइपिंग का काम कर रहे हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो नमस्कार दोस्तों, मैं ritesh आप सबका स्वागत करता हूं क्रिएटिव लर्निंग के चैनल में। और दोस्तों अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारी टिप्स एंड ट्रिक्स जानना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर Subscribe बटन है उस पर क्लिक कर लीजिए, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हमारे चैनल से रिलेटेड लेटेस्ट नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलती रहे। तो आइए दोस्तों, let's begin with this topic.
तो देखिए दोस्तों, हमारे पास ये सारे पेजेस है जो कि project report के हैं और इसके अंदर हम page number insert करना चाहते हैं पर्टिकुलर पेज पे। तो नॉर्मली देखिए जब हमने अपने डॉक्यूमेंट में या अपने project report में page number insert करने होता है तो हम कैसे करते हैं। तो ज़्यादातर हम क्या करते हैं, अपने पेज के देखिए बिल्कुल एंड में क्लिक करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया तो आपके सामने दो सेक्शन मिल जाएंगे। एक तो आपका यहाँ पे हेडर का सेक्शन है और एक है नीचे आपका फुटर का सेक्शन। अगर आपने टॉप पे page number insert करना है तो हेडर पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने bottom of the page page number insert करना है तो आप फुटर सेक्शन पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने हेडर एंड फुटर का टैब एक्टिवेट हो जाएगा और इस हेडर एंड फुटर के टैब के अंदर ही आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पे page number का। अब आपने फुटर में यहाँ पे page number insert करना है तो जस्ट हम page number पे क्लिक करते हैं और बॉटम ऑफ द पेज है तो हमने बॉटम ऑफ पेज सेलेक्ट किया और यहाँ से जिस भी फॉर्मेट में आपको page number चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अभी आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे ये वाला page number सेलेक्ट कर लेता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे आपके सीरियल नंबर वाइज सारे page number insert हो गए हैं। लेकिन दोस्तों ये तो बात हुई कि अगर आपने serial number wise page number insert करने हैं, मतलब लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि फर्स्ट पेज में आपका page number ना आए और सेकंड पेज से आपका यहाँ पे page number शुरू हो, क्योंकि जो हमारा फर्स्ट पेज है ये वाला आपका फ्रंट पेज है और हम चाहते हैं सेकंड पेज से आपका page number शुरू हो, तो वो आप कैसे करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों एक बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। तो सबसे पहले आपने फुटर सेक्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हेडर एंड फुटर में जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको वर्ड में, वो होता है आपका डिफरेंट फर्स्ट पेज, आपने इस पर टिक कर देना है। तो जैसे टिक करेंगे आप देखेंगे आपका यहाँ पे फर्स्ट पेज से आपका page number गायब हो गया है और सेकंड पेज में आपका page number आ गया है। लेकिन हम चाहते हैं जो सेकंड पेज है यहाँ पे फर्स्ट से शुरू हो, तो उसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पे हेडर एंड फुटर सेक्शन के टैब में यहाँ पे जाना है page number में और यहाँ पे क्लिक करना है यहाँ पे फॉर्मेट page number, और आपका यहाँ पे फॉर्मेट page number का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और इसके अंदर जो पेज नंबरिंग का यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएंगे, जो कि होता है आपका स्टार्ट एट, मतलब आप page number कौन सी पोजीशन से स्टार्ट करना चाहते हैं। तो अभी देखिए स्टार्ट एट वन है, आपने इसको क्या करना है, यहाँ पे इसको कर देना है जीरो। तो आप देखेंगे सिंपल सी ट्रिक से जो आपका page number सेकंड पेज है वो फर्स्ट हो गया है और फर्स्ट पेज में आपका कोई भी page number insert नहीं हुआ है।
और हेडर एंड फुटर सेक्शन के टैब से वापस आने के लिए एस्केप बटन प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे हर पेज में आपका page number insert हो गया है, लेकिन फर्स्ट पेज में आपका page number insert नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों कई बार देखिए सिचुएशन आती है कि हम फर्स्ट पेज में देखिए page number insert करना नहीं चाहते और बाकी के जो थर्ड पेजेस है, मतलब जो एक्नॉलेजमेंट हो गया, डिक्लेरेशन हो गया, इसमें हम रोमन page number insert करना चाहते हैं, मतलब नेक्स्ट जो थ्री पेजेस है, और आगे जो है हम यहाँ पे page number जो सीरियल नंबर वाइज है वो इंसर्ट करना चाहते हैं, तो वो आप कैसे करेंगे। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम नॉर्मल पोजीशन पर चल जाते हैं, जैसे हमारी पहले सेटिंग थी वही कर लेते हैं। तो हम जस्ट अपने हेडर एंड फुटर सेक्शन पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। फुटर सेक्शन में हेडर एंड फुटर टैब में जाके यहाँ पे जो page number है इस पर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं रिमूव page number. अब आपके सारे पेजेस यहाँ पे रिमूव हो गए हैं और साथ ही में page number में जाके यहाँ पे जाते हैं फॉर्मेट page number पे और स्टार्ट पोजीशन अभी जीरो है, इसको मैं अगेन यहाँ पे वन कर लेता हूँ और प्रेस कर लेता हूँ ओके। और फर्स्ट पेज जो डिफरेंट पेज है इसको भी मैं यहाँ पे अनचेक कर देता हूँ। अब जैसे कि हमारी जो पहली पोजीशन थी वैसे ही यहाँ पे हो गई है और इससे बाहर आने के लिए मैं इसके बटन प्रेस कर लेता हूँ। अब दोस्तों देखिए हमने फर्स्ट पेज में page number नहीं चाहिए और बाकी की जो थ्री पेजेस हैं, मतलब जो हमारी एक्नॉलेजमेंट है, डिक्लेरेशन है और जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट है, ठीक है, इसमें हम रोमन page number insert करना चाहते हैं। और जो फोर्थ पेज है यहाँ पे ये वाला, मतलब जो फिफ्थ पेज है यहाँ से हम first number serial number insert करना चाहते हैं। तो इसके लिए दोस्तों जस्ट हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे तीन सेक्शन बना देंगे, वो भी अलग अलग। अब जैसे कि हमें फर्स्ट पेज में यहाँ पे page number नहीं चाहिए तो जस्ट हम यहाँ पे फर्स्ट पेज के देखिए बिल्कुल एंड में यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे जाना है लेआउट के टैब में और यहाँ पे ब्रेक का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से सिलेक्ट करना है यहाँ पे सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है और आप देखेंगे एक पेज और यहाँ पे इंसर्ट हो गया, तो आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो जस्ट मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे डिलीट बटन प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ये वाला पेज भी डिलीट हो गया है। अब दोस्तों देखिए अब हमें यहाँ पे जो नेक्स्ट पेजेस है यहाँ पे हम रोमन page number insert करना चाहते हैं यहाँ तक, मतलब फोर्थ पेज तक। तो इसके लिए हम एक सेक्शन और इंसर्ट कर लेंगे। तो जस्ट हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद जाते हैं ब्रेक में और सेक्शन ब्रेक नेक्स्ट पेज पे क्लिक करते हैं। अब आपका यहाँ पे सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है और ये देखने के लिए कि आपका सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हुआ है नहीं हुआ, तो जस्ट आपने यहाँ पे जाना है होम टैब में और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा शो एंड हाइड का, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे एक सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे भी देखिए सेक्शन ब्रेक इंसर्ट हो गया है। अगर मैं नीचे स्क्रॉल करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे सेक्शन ब्रेक यहाँ पे इंसर्ट हो गया है। तो अगेन आप जाता हूँ मैं होम टैब में और शो एंड हाइड को यहाँ पे बंद कर देता हूँ। अब देखिए दोस्तों जब हम यहाँ पे फुटर टैब में जब फुटर सेक्शन में डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे फुटर के साथ यहाँ पे सेक्शन भी लिखे आ गए हैं। अब यहाँ पे फुटर देखिए सेक्शन वन है और ये आपका सेक्शन टू है और नीचे जाएंगे ना फिफ्थ फोर्थ पेज पे, मतलब फिफ्थ पेज पे जाएंगे तो यहाँ पे सेक्शन थ्री लिखा आ जाएगा। मतलब अब आपका डॉक्यूमेंट तीन सेक्शंस में डिवाइड हो गया है। अब इससे क्या होगा कि जो आप अगर आप चाहते हैं फर्स्ट पेज में आपका page number ना आए तो वो भी आप कर सकते हैं और सेकंड पेज में आप चाहते हैं सेकंड थर्ड और फोर्थ पेज में रोमन page number आए, तो उसके लिए दोस्तों जस्ट आपने क्या करना है, आप जो फुटर सेक्शन सेक्शन टू पे क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा है सेम एज प्रीवियस, मतलब ये वाला पेज आपका फर्स्ट पेज से लिंक हुआ हुआ है।
तो इसके लिए जस्ट आपने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हेडर एंड फुटर टैब में जाके लिंक टू प्रीवियस पे क्लिक कर देना है। अब आपका जो सेक्शन टू है वो सेक्शन वन से यहाँ पे लिंक नहीं होगा और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अगर आपने यहाँ पे डिफरेंट page number INSERT करने हैं। वैसे दोस्तों आपको यहाँ पे सेक्शन थ्री मिल जाएगा, तो जस्ट आपने यहाँ पे क्लिक करना है और लिंक टू प्रीवियस पे यहाँ पे इसको अनटिक कर देना है। अब आपका यहाँ पे सारे सेक्शन अलग अलग हो गए हैं और कोई भी एक सेक्शन दूसरे सेक्शन से लिंक नहीं है। अब दोस्तों देखिए, हमें फर्स्ट पेज पे कोई page number नहीं चाहिए तो हम यहाँ पे कुछ भी नहीं करेंगे और सेकंड पेज में हमें रोमन page number चाहिए। तो उसके लिए जस्ट मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे हेडर एंड फुटर टैब में जाता हूँ, page number में जाना है आपने और नीचे जाना है फॉर्मेट page number, और यहाँ से आपने जो page number अभी वन टू थ्री है यहाँ पे आपने page number रोमन वाले सिलेक्ट कर लेने जिस भी फॉर्मेट में आपको चाहिए। तो अभी मैंने रोमन page number यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए, स्टार्ट एट पोजीशन हमने वन ही रखनी है और ओके प्रेस कर लिया। तो आप देखेंगे यहाँ पे अभी page number देखिए अभी इंसर्ट नहीं हुए हैं। तो page number INSERT करने के लिए आपने अगेन page number में जाना है, बॉटम ऑफ द पेज जाना है, जो भी फॉर्मेट आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं देखिए ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि आपको विजिबल रहे। तो आप देखेंगे यहाँ पे रोमन page number INSERT हो गए वन, सेकेंड, ठीक है, और ये आपका थर्ड। अब सेक्शन थ्री में हम यहाँ पे page number INSERT करना चाहते हैं न्यूमेरिक फॉर्म में, तो उसके लिए जस्ट मैं अगेन यहाँ पे सेक्शन थ्री पे क्लिक करता हूँ, हेडर एंड फुटर टैब में जाता हूँ, page number में इस पर जाना है आपने अगेन फॉर्मेट page number में, और आपने ये ध्यान रखना है यहाँ पे नंबर फॉर्मेट आपका वन टू थ्री होना चाहिए, तो ये यही है। तो हम इसको ओके प्रेस कर लेते हैं। अगेन page number में जाके बॉटम ऑफ द पेज में जो भी फॉर्मेट है वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं ये वाला फॉर्मेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पे page number INSERT हो गया वन टू थ्री एंड फोर। और बाहर आने के लिए मैं इसके बटन प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे आपके हर पेज में अलग अलग डिफरेंट page number INSERT हो गए हैं।
वैसे दोस्तों अगर आप सीखना चाहते हैं MS word basic से लेकर एडवांस तक, तो हमारा देखिए कोर्स लॉन्च हो गया MS Word basic to advance course, वो भी सिर्फ बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस में, सिर्फ 99 के लिए, वो आप सभी के लिए। तो देखिए दोस्तों, इसको एनरोल करने के लिए हमारी वेबसाइट पे जाइए, creativelearningbyritesh.in, लिंक दिया मैंने डिस्क्रिप्शन में, और जाके इस कोर्स में एनरोलमेंट कर लीजिए। आपको इस कोर्स में बहुत सारी प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगी जिसकी मदद से आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे MS word के, और चाहे आप कोई ऑफिस में काम कर रहे हो तो ये वाला कोर्स आपके लिए काफ़ी काम आएगा। तो अभी देखिए इस कोर्स में एनरोल कर लीजिए और सीखिए MS word बिल्कुल डिटेल में।